ये वाली बर्फ़ी में मैंने ना बेसन यूज़ किया है और ना ही मैंने sugar syrup यूज़ किया है। तो मैंने ये कैसे बनाई है तो मैं आगे आपको बताऊंगी कि ये मैंने कैसे बनाई है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और ज़्यादातर बारिश में खाने जाने वाली ये एक बर्फ़ी है। बहुत सारे लोगों को बेसन सूट नहीं होता, सूजी सूट नहीं होती, उनको एसिडिटी होती है इन चीज़ों से। तो मैंने यहाँ पे ना बेसन यूज़ किया है ना सूजी यूज़ की है। किसी किसी को ना शक्कर की चाशनी बनाने का भी बहुत टेंशन आता है, तो यहाँ पे शक्कर की चाशनी बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। और घर पे जो अपने घर में जो ingredients है, जो चीज़ें हैं घर पे पड़ी हुई, उन्हीं चीज़ों से ये आप बना सकते हैं और बिल्कुल 10 से 15 मिनट में आप इसे बना सकते हैं। तो जब भी आपको कोई मीठा खाने का मन करता है तो ये एक हेल्दी recipe आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो welcome back to my channel Trupti's food friends. तो बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी है। वह यहाँ पे मैंने लिया आधा कप जितना desi ghi और घी को हम पहले मेल्ट होने देंगे। घी को मेल्ट होने के बाद हम अब इसमें ऐड करेंगे 1 कप जितना गेहूं का आटा। जी हाँ, जिससे हम रोटी बनाते हैं वही वाला गेहूं का आटा। अब इसे हम जो है लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भूनना नहीं है इसे। इस तरह से हमें घी की मात्रा चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा सूखा सूखा आटा नहीं दिखना चाहिए। तो 7-8 मिनट तक हम इसे अच्छे से गुलाबी कलर आने तक इस तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर और जायफल का पाउडर स्वाद बढ़ाने के लिए। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसमें स्वीट ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने लिया है गुड़। अब यहाँ पे गुड़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के घर में गुड़ पाउडर नहीं होता है, तो मैंने गुड़ ही लिया है यहाँ पे। तो इस तरह से हमें इसे काटना है ताकि गुड़ की जो गड़े हैं ना बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए। बिल्कुल पतला पतला सा गुड़ हमें यहाँ पे काट के लेना है और ये प्रोसीजर हमें पहले ही करके रखना है, मतलब हम स्टार्टिंग में ही करके रखेंगे। तो ये कितना लेना है, तो आधा कप लेना है, मतलब जितना घी लिया है हमने उतना ही गुड़ लेना है। मतलब आधा कप घी, आधा कप गुड़ और 1 कप गेहूं का आटा, सिंपल है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद है। अब मैं इसमें गुड़ डाल रही हूँ। तो इसे हम ऐसे ही इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये जो गरम-गरम गेहूं का आटा है भुना हुआ, इसमें गुड़ पिघल जाएगा। हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम को कंप्लीट बंद ही रखना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सूखा सूखा सा हो जाता है। तो इसे हम फटाफट करेंगे ये सारी चीज़ें। बहुत ही अच्छे से आटे में गुड़ को हम मिक्स कर लेंगे यहाँ पे। और पहले ही मैंने क्या किया है, एक प्लेट में घी लगा के चिकना करके रख दिया है। ये आप पहले ही करके रखिए। तो अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम ये चिकने वाली प्लेट जो है इसमें हम ये मिश्रण को फटाक से निकाल लेंगे।
और मिश्रण को निकालते बराबर हम इसे फैला लेंगे, क्योंकि ये बहुत जल्दी कड़क बनने लगता है, हार्ड बनने लगता है। तो अच्छे से फैला लेंगे इसे। एक प्लेन सरफेस की कटोरी से मैं यहाँ पे उसे इक्वल फैला के ले रही हूँ और ऊपर से थोड़ा सा प्लेन बना के ले रही हूँ। अब इसे हम ना थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, कंप्लीट ठंडा नहीं होने देना है, थोड़ा सा ठंडे हो, ठंडा होने देना है ताकि हम इसमें कट लगा सकें। तो एक दो से तीन मिनट में ये अच्छा ठंडा हो जाता है, मीडियम सा। अब हम इसे कट दे देंगे। फ्रेंड्स, चैनल पे नए आए हो तो मेरा चैनल Trupti's Food ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो अपने मनपसंद साइज़ में आप इसे काट सकते हैं। और अब इसे हम कंप्लीट ठंडा होने देंगे। और कंप्लीट ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं कितनी आसानी से डिमोल्ड होके आ रहा है, कोई झंझट नहीं है। इतनी झटपट ये बर्फ़ी जो है बनके तैयार हो जाती है और स्वाद में भी बहुत बढ़िया लगती है और हेल्दी भी है। तो आज की रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। ये रेसिपी काफ़ी हेल्दी है, ये बर्फ़ी, और बिना झंझट के बनके तैयार हो जाती है। तो इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।